दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारी YouTube channel Education Tak में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम हो कि patliputra university के द्वारा तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस की डेट में B A B S C B com part three का एग्जामिनेशन प्रोग्राम यानी कि exam routine जारी कर दिया गया है और आपका शेड्यूल के मुताबिक एग्ज़ाम आपका उनतीस सितंबर से शुरू होने जा रहा है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपका कौन से डेट में कौन सा सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होने वाला है और साथ ही साथ एडमिट कार्ड कब जारी होने जा रहा है, एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है और प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम कब से कब तक होगा, पूरी जानकारी आपको हम बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखेगा, क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत सारे छात्रों का कमेंट और मैसेज आ रहा है कि हमें पता नहीं चल रहा कि मेरा कौन से डेट में कौन सा सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। बहुत सारे छात्रों का कन्फ्यूजन हो जाता है और उनका एग्ज़ाम छूट जाता है। इसलिए आप लोग पूरा वीडियो को देखेगा तभी जानकारी आपको अच्छी प्रकार से समझ में आएगा। पूरा हम एक एक आपका डेट का हम बताएंगे कि कौन से डेट में कितना कौन सा सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला, फर्स्ट सिटिंग में होगा या सेकंड सिटिंग में होगा। तो वीडियो को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों ये आप लोग वीडियो देख लेते हैं तो आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है और अच्छी प्रकार से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए patliputra university से हर पल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। मैं बताऊंगा एक न्यू ऐप के बारे में जो स्टूडेंट में काफ़ी पॉपुलर होते जा रही है, चाहे कोई क्वेश्चन हो या कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड्स हो या जेई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही है उसका सोल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट को किसी भी टाइम क्लियर करें इन this three step. सबसे पहले इस ऐप्स को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर ले, अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप करें और क्वेश्चन का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और Filo आपको सिक्सटीन सेकेंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पर कनेक्ट कर देगा। So guys it's that simple, have any question just ask Filo. और अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे तो दस परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। कोड आपको स्क्रीन पर दिया गया E T K double zero one, link video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस की डेट में ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है patliputra university के द्वारा। आप लोग यहाँ पर देखिए प्रोग्राम दिया गया है B A B S C B com part three honours examination दो हज़ार इक्कीस। चलिए थोड़ा सा जूम इसे हम कर लेते हैं और जूम करके आपको बताते हैं। देखिए आपका जो भी ऑनर्स सब्जेक्ट है उनका है जो कि ग्रुप में बांटा गया है। ये कुल आपका यहाँ पर ग्रुप देख सकते हैं छः ग्रुप में बांटा गया है। ग्रुप का नाम आपको रखा गया है A B C D E F. तो सबसे पहले ग्रुप ए में देख लेते हैं कि आपका कौन कौन से ऑनर्स यहाँ पर है। तो फिजिक्स ऑनर्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, स्टैटिक्स है, साइकोलॉजी है, ए A I N A S है, उसके बाद फिलोसफी है। उसके बाद आप लोग अपना जो भी ऑनर्स है आप लोग यहाँ पर ऑनर्स देख लीजिएगा कि आपका ऑनर्स जो है वो कौन सा ग्रुप में है। उसके बाद देखिए ग्रुप बी में आपका कौन सा ऑनर्स है, तो आपका केमिस्ट्री ऑनर्स है, ज्योग्राफी ऑनर्स है, हिंदी ऑनर्स है, रूरल इकोनॉमिक्स है। उसके बाद ग्रुप सी वालों का है मैथमेटिक्स, साइकोलॉजी, सोशोलॉजी है, उसके बाद इंग्लिश है, उर्दू है, अरेबिक है, पार्सियन है, संस्कृत है, भोजपुरी है, म्यूजिक है, मैथिली है, पाली, प्राकृत, मगही, उसके बाद बंगाली है, उसके बाद बुद्धिस्ट स्टडीज है। उसके बाद ग्रुप डी में आ जाते हैं तो जूलॉजी, बॉटनी और कॉमर्स है। उसके बाद ग्रुप ई की बात करें तो ये हिस्ट्री है, एल एस डब्ल्यू है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, उसके बाद इकोनॉमिक्स है। उसके बाद ग्रुप एफ है तो पॉलिटिकल साइंस है ग्रुप एफ में और होम साइंस है। तो आप लोगों का जो भी ऑनर्स सब्जेक्ट है आप लोग सबसे पहले देख लीजिए कि आपका इनमें से कौन से ग्रुप में आपका ऑनर्स सब्जेक्ट है। तो आप लोग अच्छी प्रकार से देख लीजिए। अगर मान लीजिए कि आपका यहाँ पे ग्रुप ए में है, आपका यहाँ पे फिजिक्स ऑनर्स आप लिए हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए थोड़ा सा इसके बारे में भी बता देते हैं। देखिए यहाँ पर आपका जो एग्जाम स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट सिटिंग आपका ten A M to one P M, यानी कि दस बजे से आपका एक बजे तक एग्ज़ाम होगा। कुल आपका तीन घंटों का एग्ज़ाम होगा। उसके बाद सेकंड सिटिंग में आपका दो बजे से पाँच बजे तक एग्ज़ाम होगा। कुल तीन घंटों का आपका समय दिया गया है। आपका यहाँ पे एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस से। इसमें आपका फर्स्ट सिटिंग वालों का ग्रुप ए में आपका एग्ज़ाम है। तो आप लोगों का देखिए, जैसे कि मान लीजिए कि ग्रुप ए में आपका सब्जेक्ट आता है ऑनर्स सब्जेक्ट, जैसे कि मान लीजिए कि आपका फिजिक्स है, तो सबसे पहले आपका फिजिक्स ऑनर्स है तो आपको देख लेना है यहाँ पर फिजिक्स ऑनर्स ग्रुप ए में रखा गया है। तो ग्रुप ए कहाँ कहाँ है, तो ग्रुप ए यहाँ पे है, उसके बाद है यहाँ पे है, देखिए उनतीस तारीख का है आपका फर्स्ट सिटिंग में ग्रुप ए का। उसके बाद है ग्रुप ए का चार तारीख को दस चार दस दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद फिर से आप नीचे देख लीजिए ग्रुप ए का है आपका आठ दस दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद है आपका बीस दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ए का। तो आप लोगों को उसके बाद देख लीजिए, उसके बाद आपका नहीं है। तो आप लोग जहाँ जहाँ आपका ग्रुप दिखाई देता है, जो भी ग्रुप में आपका सब्जेक्ट है ऑनर्स सब्जेक्ट, वही वही दिन आपका एग्जाम है। उसके बाद देखिए उनतीस तारीख की डेट में आपका यहाँ पर सभी ग्रुप का हम बता देते हैं। देखिए ग्रुप वाइज आपका बांटा गया, इधर ग्रुप में आपका दिया गया है, इधर पेपर दिया गया है, इधर आपका ग्रुप दिया गया और पेपर दिया गया। ये आपका सेकंड सिटिंग का है, ये आपका फर्स्ट सिटिंग का है। तो उनतीस तारीख को आपका जो इस दिन एग्जाम स्टार्ट हो रहा है उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस को, ग्रुप ए वालों का है आपका पेपर फाइव होगा। ग्रुप ए वालों का यहाँ पर देखिए, ग्रुप ए वालों का जितने भी हैं यहाँ पर सब्जेक्ट उनका पेपर फाइव होगा उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस को, ये फर्स्ट सिटिंग में आपका होगा। उसके बाद उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस के उसी डेट में आपका सेकेंड सीटिंग में ग्रुप बी वालों का, ग्रुप बी यहाँ पर देखिए दिया गया है, ये जो भी ग्रुप है आप लोगों का, ये ग्रुप बी वालों का यहाँ पर पेपर फाइव होगा, ये आपका सेकेंड सीटिंग का है। उसके बाद है आपका तीस तारीख को, तीस नौ दो हज़ार इक्कीस को आपका है ग्रुप सी वालों का पेपर फाइव होगा। ग्रुप सी वालों का यहाँ पर देख लीजिए इतना ग्रुप सी का आपका ऑनर्स सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर आपका पेपर फाइव होगा। उसी डेट को तीस नौ दो हज़ार इक्कीस को आपका ग्रुप डी वालों का है सेकेंड सीटिंग में पेपर फाइव होगा, ये पेपर फाइव होगा आपका। उसके बाद आपका एक दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ई वालों का है। ग्रुप ई में आप लोग देख लीजिए कौन कौन सा सब्जेक्ट है, history, L S W, public administration और इकोनॉमिक्स है। इसका एग्जाम है एक दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ई वालों का आपका यहाँ पे देखिए फर्स्ट सिटिंग में है पेपर फाइव होगा आपका। उसी दिन आपका सेकंड सिटिंग में यानी कि एक दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप एफ वालों का होगा पेपर फाइव, यानी कि ग्रुप एफ वालों का, ये ग्रुप एफ वाला है नीचे सबसे नीचे पॉलिटिकल साइंस और होम साइंस वालों का यहाँ पर पेपर फाइव होगा। उसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं चार दस दो हज़ार इक्कीस को, तो चार दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ए वालों का है पेपर यहाँ पे सिक्स होगा। उसके बाद सेकेंड सिटिंग में उसी दिन चार दस दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे आपका ग्रुप बी वालों का है पेपर सिक्स हो जाएगा। उसके बाद है आपका पाँच दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप सी वालों का, ये फर्स्ट सिटिंग आपका है तो आपका यहाँ पर पेपर सिक्स हो जाएगा। उसी दिन आपका सेकेंड सिटिंग में पाँच दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप डी वालों का होगा आपका पेपर सिक्स। उसके बाद आपको आ जाते हैं छः दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप ई वालों का होगा पेपर सिक्स होगा। उसके बाद आपका उसी डेट में छः दस दो हज़ार इक्कीस की डेट में सेकेंड सिटिंग में आपका होगा ग्रुप एफ वालों का पेपर सिक्स। उसके बाद आ जाते हैं सिक्स के बाद छः दस दो हज़ार इक्कीस के बाद आपका एग्जाम है आठ दस दो हज़ार इक्कीस को, सात तारीख को आपका एग्जाम नहीं है तो आठ को आपका एग्जाम है ग्रुप ए वालों का पेपर ये आपका होगा सेवन, यहाँ पर ग्रुप ए वालों का पेपर सेवन होगा। उसी डेट में आपको आठ तारीख को सेकेंड सिटिंग में आपका एग्जाम होगा, ग्रुप बी वालों का पेपर सेवन होगा यहाँ पे। उसके बाद आ जाते हैं नौ तारीख को, नौ दस दो हज़ार इक्कीस को ग्रुप सी वालों का होगा पेपर सेवन। ग्रुप सी के जितने भी यहाँ पे सब्जेक्ट है उनका ऑनर्स पेपर उनका सेवन नंबर पेपर होगा, ये फर्स्ट सिटिंग में होगा। उसके बाद सेकंड सिटिंग में उसी डेट में यानी कि नौ दस दो हज़ार इक्कीस की डेट में आपका ग्रुप डी वालों का होगा आपका पेपर सेवन। उसके बाद दस आपका नौ आ, नौ आ जाता है तो नौ को आपका होगा ग्रुप सी वालों का पेपर सेवन, उसके बाद ग्रुप डी वालों का पेपर सेवन हो जाएगा। उसके बाद दस तारीख को, दस तारीख के सामने देखिए आपका है ग्रुप ई, उसके बाद इसका पेपर होगा आपका सेवन नंबर, ये आपका फर्स्ट सिटिंग में है। उसके बाद उसी दिन सेकेंड सिटिंग में बात करें ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस को, तो आपका ग्रुप एफ वालों का होगा सेकेंड सिटिंग में पेपर नंबर सेवन हो जाएगा। उसके बाद आपका ग्यारह के बाद सीधे आपका एग्ज़ाम है बीस तारीख को, बीस दस दो हज़ार इक्कीस को आपका होगा ग्रुप ए और ये पेपर नंबर आठ होगा, ये फर्स्ट सिटिंग का है। उसी डेट में यानी कि आपका बीस दस दो हज़ार इक्कीस की डेट में आपका सेकेंड सिटिंग में ग्रुप बी वालों का होगा पेपर एट होगा। उसके बाद है आपका इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस, तो इसमें आपका यहाँ पर ग्रुप सी का दिया गया है फर्स्ट सिटिंग में और इसका आपका पेपर होगा आठ। उसके बाद है आपका सेकंड सिटिंग में ग्रुप डी वालों का होगा पेपर नंबर एट हो जाएगा। उसके बाद है आ जाते हैं इक्कीस को, तो इक्कीस को आपका सी हो जाएगा। उसके बाद है ग्रुप सी वालों का पेपर आठ हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड सिटिंग में ग्रुप डी वालों का पेपर एट हो जाएगा। उसके बाद आपका है यहाँ पे इक्कीस के बाद आपका बाईस आ जाता है, तो बाईस को आपका होगा ग्रुप ई वालों का पेपर एट। उसके बाद है उसी डेट में सेकेंड सिटिंग में ग्रुप एफ वालों का हो जाएगा आपका पेपर एट। उसके बाद है आपका तेईस तारीख को एग्जाम, तेईस दस दो हज़ार इक्कीस को इसमें आपका एग्जाम होगा। फर्स्ट सिटिंग में आपका होगा जनरल स्टडीज का और यहाँ पे आपका पेपर आर्ट्स होगा। उसके बाद है आपका सेकंड सिटिंग में कोई भी एग्जाम नहीं है, यहाँ पर देखिए कट का निशान आपको दिया गया है यहाँ पे। उसके बाद है आपका तेईस तारीख के बाद सीधे आपका पच्चीस तारीख को होगा। उसके बाद है पच्चीस तारीख को फर्स्ट सिटिंग में ग्रुप आपका दिया गया है, देखिए जनरल स्टडीज़ दिया गया है और यहाँ पर पेपर में आपको साइंस दिया गया है। उसके बाद सेकंड सिटिंग में आपका यहाँ पे जनरल स्टडीज होगा सेकंड सिटिंग में। उसके बाद ये आपका कॉमर्स वालों का होगा। और उसके बाद दोस्तों आपका पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस का आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा। और उसके बाद बात करें आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का, तो देखिए यहाँ पर नोट में दिया गया है the project practical viva voce test will be held from छब्बीस दस दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आपका ये एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद छब्बीस दस दो हज़ार इक्कीस से तीन ग्यारह दो हज़ार इक्कीस एट योर ऑन कॉलेज, यानी कि आपका जो भी ये प्रोजेक्ट प्रैक्टिकल विवा वॉइस होगा टेस्ट, ये आपका कॉलेज में, यानी कि जो भी आपका कॉलेज है उसी कॉलेज में आपका छब्बीस दस दो हज़ार इक्कीस टू तीन ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के बीच में आपको लिया जाएगा। तो आपका यहाँ पे देख लीजिएगा पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस के बाद एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आपको कॉलेज का नोटिस देख लेना है कि आपका कौन से डेट में आपका प्रैक्टिकल विवा वॉइस जो होने वाला है, तो आप लोग अपने अनुसार देख लीजिएगा, अपने कॉलेज से पता कर लीजिएगा। तो इसी तरह से है जो कि आप लोग है जो कि अच्छी प्रकार से समझ में आ गया होगा पूरे। हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिए हैं, सब्जेक्ट वाइज आपको डेट वाइज। तो आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। अगर आपका कोई भी डाउट, कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों हम बात करें आपके एडमिट कार्ड का, तो आपका 29 तारीख से देखिए एग्जाम स्टार्ट हो रहा है, तो आपका एडमिट कार्ड कब जारी किया जाएगा, तो देखिए आज या कल आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करना है इसका वीडियो भी आपको इसी चैनल पर आ जाएगा कि कैसे डाउनलोड करना है। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आ जाता है तो हम आपको डाउनलोड करके लाइव प्रूफ के साथ दिखा देंगे, इस चैनल पर वीडियो भी अपलोड कर देंगे, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।